बैरों भाईयों हसीनाओं की निगाहों में नौजवानों की जुबाँ पर जेवरात की दुनिया का लीडर नाम MS जुएलर MS जुएलर हैदर गुडा बशीर बाख नमस्कार हैदराबाद सिटी पुलीस टास्क पोर्स के तरफ से आज फोर मेंबर क्रिमिनल गैंग जो आटो में पैसेंजर्स को और उनसे सेल फोन निकालते थे उनका अरेस्ट हुआ और उनके अरेस्ट होने के बाद उनके पास से 19 सेल फोन का रिकवरी हुआ 11 केसेज डिटेक्ट हुए टोटल 54,500 कैश और पूरे मैटेरियल लगवख 5 लैक रूपीज का रिकवरी हुआ ये क्रिमिनल गैंग जो टास्क पोर्स ने अरेस्ट किया उसके जो और गैसर है लीडर है मुहमद इब्राहिम हुसेन एलियर सज्जू ये 28 यरोंस का ओल्ड है और पान शॉप का ओनर है रेन बजार यापूद पुरा का रहने वाला है इसके पहले 10 केसेज में ये इन्वाल्व था और अफजल गंज इंस्पेक्टर साहब के तरफ से पीडी आक्ट इसके उपर 2018 में लगाया गया और 2018-2019 में एक साल ये पीडी आक्ट में जेल में रहा था जेल से निकलने के बाद ये इमिडियेटली अपना फिर दुबारा क्राइन शुरू किया और 11 सेल फोन थेफ्ट केसेज में इसका इंवाल्मेंट था जो दूसरे हैं वो मुहमद शरीफ एलियस शरियार सन अप मुहमद जहांगीर एज 26 एस ये आटो ड्राइवर का काम करता है अमन नगर यापुत पुरा का इसके उपर भी इसके पहले 12 केसेज थे और ये भी अफजर गंग पुली स्टेशन के तरफ से पीडी एक्ट में 2015 से लेकर 2016 तक एक साल ये जेल में रहा तीसरा मेंबर सेद गयाज हाश्मी एलियस गयाज ये आटो ड्राइवर है जहानुमा एरिया का और प्रिवियसली चार केसेज में इन्वाल्व है और ये बेल पे बाहर आया था फोर्थ जो है ये सयद रशीद हुसाइन इलियस बाबा गौलीपुरा का रहने वाला है और ये रिसीवर औफ स्टोलेन प्रॉपर्टी है ये पूरे जितनी चोरी का सामान होता था उसको ये रिसीव करता था ये पूरे जो 11 केस है उसमें बेगम बजार, बेगम पेट, मुगलपुरा, संतोष नगर, सुल्तान बजार, चार मिनार, बंजारा हिल और जुबली हिल पुली सेशन का केसेज है और अभी तक 19 मोबाइल्स की रिकवरी हुई है एक आटो का हुआ है और साथ में कुछ कैश भी मिला है ये पूरे ओपरेशन के लिए हमारे DCP Task Force की leadership राधा केशन राव के leadership में पूरी उनकी Task Force की team नौर्जोन की team और उनके साथ Inspector के नागेश्वर राव, Sub Inspector और पुलीस जी राशेकर रिड़ी, बी परमेश्वर के श्रिकांत और उनके पूरी टीम ने बहुत मेहनत कि और यह केस को डिटेक्ट किया, इसके लिए हमारे तरफ से उन लोगों को हार्टी कॉंग्रेचुलेशन्स, थैंक यू